हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है pragati in life में, जो कि लूसेंट से प्रैक्टिस सेट चलाए जा रहे हैं। आज पेज नंबर 80 से लेकर 85 तक है। बहुत इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है और कल का रहेगा 85 से लेकर 90 तक। तो आप लोग कल जरूर पढ़ कर आना और इस वीडियो को एंड तक देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे कि आप लोगों का बेहतर तैयारी हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे अधिक लवणीय झील या सागर है। बताना है कि विश्व की सबसे अधिक लवणीय झील या सागर कौन सी है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वान झील। वान झील जो है विश्व की सबसे लवणीय झील और सागर है। ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है कि निम्न में से कौन जैविक क्रिया के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्तर है। बताना है कि कौन सी जैविक क्रिया के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्तर है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है क्षोभमंडल, ये जो है जैविक क्रिया के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्तर है। कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए क्षोभमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, थर्ड है कि पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी। देखिए बताना है कि पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए कौन गैस उत्तरदायी है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जलवाष्प। ये जो है दोनों है, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जलवाष्प जो है पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई क्या है। बताना है कि ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई क्या है। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई है डब्सन। ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से किसका सुमेलित नहीं है। बताना है कि कौन इसमें गलत है। ब्राजील धारा अटलांटिक महासागर की है, सही है। हम्बोल्ट धारा हिंद महासागर की, ये गलत है। ये जो हम्बोल्ट धारा जो है प्रशांत महासागर में है, ये जो है प्रशांत महासागर, हम्बोल्ट धारा जो है प्रशांत महासागर में है। गल्फ स्ट्रीम जो है अंटार्कटिक महासागर में है और अगुलाहस धारा जो है हिंद महासागर में, सॉरी ये जो अटलांटिक महासागर में है और ये अगुलाहस धारा जो है हिंद महासागर में है। तो ये हम्बोल्ट धारा जो है हिंद महासागर में नहीं है, प्रशांत महासागर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि विषुवत वृत्त, कर्क वृत्त तथा मकर वृत्त तीनों निम्न में से किस एक महाद्वीप से होकर गुजरती है। बताना है कि विषुवत कर्क, विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, ये तीनों रेखा जो है किस महाद्वीप से होकर गुजरती है।
तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है अफ्रीका से होकर गुजरती है ये तीनों रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन है कि नील नदी निम्न में से किस झील से निकलती है? बताना है कि नील नदी जो है किस झील से निकलती है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी विक्टोरिया झील से निकलती है। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है कि महासागरों और समुद्रों में ज्वार भाटा के लिए उत्तरदायी कारक निम्न में से कौन सा है? बताना है कि महासागर और समुद्रों में जो ज्वार भाटा होता है उसके लिए उत्तरदायी कारक कौन सा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। सूर्य का गुरुत्वीय गुरुत्वीय बल, चंद्रमा का गुरुत्वीय बल, पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल, ये जो है तीनों समुद्र में ज्वार भाटा के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है? सी ओ टू को बताना है कि कितना परसेंट है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जीरो पॉइंट जीरो तीन, जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसा वीडियो देखने के लिए। और शाम में भी एक वीडियो लेकर आ रहे हैं जो कि स्टार्ट किए हैं मॉडर्न हिस्ट्री, तो आप लोग इस वीडियो को भी देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है कि वह एंडीज पर्वत के पूर्वी ढलानों के वनों को क्या कहते हैं? बताना है कि एंडीज पर्वत के पूर्वी ढलानों को क्या कहते हैं। इसका ऑप्शन नंबर बी जो है मोटाना कहते हैं। ये जो एंडीज पर्वत के पूर्वी ढलानों वनों को मोटाना कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि एशिया का सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? बताना है कि एशिया का सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला देश कौन है। सही आंसर है option number B Bangladesh. Option number B जो है बांग्लादेश एशिया का सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पतन युग्म कौन सा है? बताना है कि स्वेज नहर के दोनों सिरों पर कौन सा स्थित पतन नगर है, युग्म है। तो पोर्ट स्पेस, देखिए पोर्ट स्वेज तथा पोर्ट सईद, ये जो है ऑप्शन नंबर सी सही है, जो स्वेज नहर के दोनों किनारों पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि करीबा बांध निम्न में से किस नदी पर स्थित है? बताना है कि करीबा बांध जो है किस नदी पर स्थित है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए जाम्बेजी नदी पर। ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को कहा जाता है। देखिए ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को क्या कहा जाता है?
इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एबोर्जिनस। इसको बोलते हैं एबोर्जिनस। ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को एबोर्जिनस बोलते हैं और अमेरिका के मूल निवासी को रेड इंडियन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि एस्किमो निवास का घर बना होता है। बताना है कि एस्किमो के घर किसका बना होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी बर्फ का। ये जो है एस्किमो का घर बर्फ का बना होता है। ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि ब्लैक हिल, ब्लू हिल और ग्रे हिल नामक पहाड़ी कहाँ स्थित है। बताना है कि black hill, blue hill, grey hill नामक पहाड़ी कहाँ स्थित है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन नंबर ए जो है सही है। ब्लैक हिल, ब्लू हिल और ग्रे हिल जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। आप ही लोग के लिए वीडियो बनाते हैं, इतना मेहनत करते हैं, पहले क्वेश्चन सेट करते हैं उसके बाद टाइप करते हैं, बहुत मेहनत लगता है, फिर भी आप लोग लाइक नहीं करते हैं। प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि विश्व के सबसे तटीय सीमा तटीय सीमा वाला देश निम्न में से कौन सा है। बताना है कि विश्व के सबसे तटीय सीमा वाला देश कौन सा है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कनाडा। ये जो विश्व का सबसे तटीय सीमा वाला देश जो है कनाडा है। एक नंबर पर कनाडा है और दो नंबर पर जो है नॉर्वे है, दो नंबर पर नॉर्वे, तीन नंबर पर इंडोनेशिया है और छः नंबर पर जापान है और पाँच नंबर पर जो है फिलीपींस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है, सबसे बड़ा महासागर निम्न में से कौन सा है? सबसे महासागर, सबसे बड़ा महासागर निम्न में से कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रशांत महासागर। सबसे बड़ा महासागर जो प्रशांत महासागर है और सबसे छोटा महासागर जो है आर्कटिक महासागर है। ये छोटा है और ये बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, किस देश के राष्ट्रीय पक्षी कीवी है? बताना है कि किस देश के राष्ट्रीय पक्षी कीवी है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी न्यूजीलैंड। ये जो है न्यूजीलैंड देश की राष्ट्रीय पक्षी कौन सी है? तो कीवी है। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ट्वेंटी है कि कनाडा का मॉन्ट्रियल किस लिए प्रसिद्ध है? बताना है कि जो कनाडा का मॉन्ट्रियल है किस लिए प्रसिद्ध है।
इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कागज़ के लिए। कनाडा का जो मॉन्ट्रियल है कागज़ के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 है कि जर्मनी में स्थित ब्लैक ही फॉरेस्ट किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए बताना है कि जर्मनी में स्थित ब्लैक फॉरेस्ट किस न, किस नदी के किनारे स्थित है। सही आंसर है option number A Rhine. Rhine नदी के किनारे विश्व जर्मनी में स्थित ब्लैक हिल फॉरेस्ट किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइन नदी के किनारे स्थित, ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 है कि वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए बार। वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? बार। एक बार बराबर होता है दस के पावर पाँच डाइन, डाइन होता है। एक बार बराबर दस के पावर पाँच डाइन होते हैं। एक वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या होता है? बार होता है। दाब का ऐसे मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है। और ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए डॉब्सन का प्रयोग किया जाता है। और बल का ऐसा ही मात्रक न्यूटन होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों यह वीडियो समाप्त होता है, जो कि आज कुछ समय कम के कारण जो है आज वीडियो क्वेश्चन इतना ही लिए है और कल से वीडियो आएगा। तो कल पेज नंबर 85 से लेकर 90 तक आप लोग कल ज़रूर पढ़ कर आना और इस वीडियो को एंड तक देखिए। कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोगों का कितना सही हुआ। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।